देवास जिले के नेमावर पुलिस ने वरिष्ठ अधिकारियों के मार्गदर्शन में मात्र चार दिन के अंदर दो अपहरण की हुई बालिकाओं को बरामद कर आरोपियों को जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया।
पहली बालिका दुलवा के अपहरण की गई थी। अपहरणकर्ता की लोकेशन के आधार पर इंदौर के चंदन नगर से आरोपी निकेश को हिरासत में लेकर बालिका को बरामद किया। निकेश पर बलात्कार का आरोप लगा है। तो वहीं दूसरी अपहरण की घटना सवासड़ा गांव में घटित हुई। अपहरणकर्ता ब्रजेश बरमला खंडवा को पुलिस ने पकड़ा और लड़की को उसे कब्जे से बरामद किया है। आरोपी विजेश के द्वारा बलात्कार करना पाया गया है। पीड़िता ने बताया कि उसको दिनेश ने शादी का झांसा देकर अपहरण कर ले गया था। उसके द्वारा भी बलात्कार करना बताया और बलात्कार करने के बाद उसके दोस्त ब्रजेश को सौंपना बताया। आरोपी ब्रजेश पकड़ा जा चुका है। मात्र चार दिनों में दोनों नाबालिग बालिकाओं को बरामद कर आरोपियों को जेल की सलाखों के पीछे भेजने में नेमावर पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। खातेगांव से सादिक खान की रिपोर्ट। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।